दोस्तों, आज मैं आपको पांच धर्म वाली बहुओं का एक कमरा कहानी सुना रही हूँ।
सुलोचना की चार बहुएँ अलग अलग धर्म की थी। एक बहू हिंदू धर्म की रुचि, क्रिश्चियन धर्म की अलीना, मुस्लिम धर्म की हयात, पंजाबी धर्म की जसलीन, जो कि काफ़ी अच्छी थी। सुलोचना खुद से बात करते हुए कहती है, मेरे एक भी बेटे ने मेरी बात नहीं सुनी, अपनी अपनी पसंद की बहुएँ ला कर रख दी और चारों बहुएँ अलग अलग धर्म की। बस मेरा छोटा वाला बेटा राहुल ही बचा है जिसकी शादी होनी है, लेकिन मैं उसकी शादी किसी दूसरे धर्म की लड़की से नहीं करवाने वाली। मैं अपनी पसंद की लड़की से ही राहुल की शादी करवाऊँगी। मेरे भी अरमान थे कि मैं अपने बेटे की शादी करवाऊं, अपनी पसंद की लड़की से करवाऊं, लेकिन मेरे एक भी बेटे ने मेरे बारे में नहीं सोचा। अब बस राहुल की शादी में ही मैं अपने अरमानों को पूरा कर सकती हूँ। सुलोचना के ज़्यादा अरमान थे कि वो अपने बेटे राहुल की शादी में काफ़ी कुछ अलग अलग करे। और वहीं राहुल एक सिख लड़की हेमा से बहुत प्यार करता है। हेमा राहुल को समझाते हुए बोलती है, राहुल, तुम समझ क्यों नहीं रहे? अरे, हम दोनों अलग अलग धर्म के हैं, हम दोनों एक दूसरे से प्यार तो कर सकते हैं, लेकिन शादी हमारे लिए मुश्किल हो जाएगी। तुम्हारे घर वाले नहीं मानेंगे, मेरे घर वाले नहीं मानेंगे, और हम अपने परिवार वालों को निराश करके उनके अरमानों को ठेस पहुंचाकर एक दूसरे से शादी नहीं कर सकते। हमें उनके बारे में भी तो सोचना होगा। उन्होंने आज तक हमारे लिए कितना कुछ किया है, और अब हम ही उनके बारे में नहीं सोचें, ये तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा ना।
तुम बिल्कुल सही कह रही हो और तुम्हारी सारी बातों से सहमत हूँ मैं। लेकिन जब हम दोनों एक दूसरे से इतना प्यार करते हैं तो हम दोनों एक दूसरे से शादी ही करेंगे ना। देखो, अगर प्यार आसानी से मिल जाए तो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर उसमें कठिनाई आए तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमें अपने प्यार से ही दूर चले जाना चाहिए। मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें किसी और के साथ नहीं देख सकता। मैं तुम्हारे लिए अपने परिवार को मना लूँगा और मुझे यकीन है कि मेरे परिवार वाले भी मान जाएँगे।
मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, मैं भी तुमसे दूर नहीं रह सकती कि तुमसे दूर रहना मेरे लिए कितना मुश्किल होगा। लेकिन मुझे ये भी लगता है कि हमें अपने परिवार वालों के बारे में भी सोचना चाहिए। आज तक तो हम अपने परिवार वालों के बारे में नहीं सोच रहे थे ना, लेकिन अब मेरे घर वाले मुझ पर दबाव डाल रहे हैं कि मेरी शादी करवाएँगे और मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम्हें जरा से भी ठेस पहुँचे, इसलिए अब हमें अलग हो जाना चाहिए। तुम अपने परिवार पर ध्यान दो और मैं अपने परिवार पर ध्यान दूँगी।
ये तुम बहुत गलत कह रही हो। मेरे घर में मेरी सारी भाभियाँ अलग अलग धर्म की हैं। मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ कि मैं अपने परिवार वालों को मना लूँगा, तुम्हारे परिवार वालों को भी मना लूँगा। अगर तुम मेरे साथ छोड़ दोगी तो मैं क्या करूँगा? कम से कम मेरा साथ तो दो ताकि मैं सबको मना पाऊँ। देखो, प्यार करना बहुत आसान था, लेकिन प्यार को कामयाब बनाना बहुत मुश्किल होता है और मुश्किल से ही हमें लड़ना है। अगर तुम मेरा साथ दोगी तो हम लोग मुश्किल से आराम से लड़ लेंगे।
मुझे माफ़ कर दो, मैं बस अपने बारे में सोचने लग गई थी, मैंने तुम्हारे बारे में सोचा ही नहीं था। मुझसे दूर जाने की बात से ही तुम इतना घबरा गए थे। मैं तुम्हारे साथ हूँ और हम दोनों अपने परिवार वालों को मनाकर हमेशा साथ ही रहेंगे। देखना, हम जल्दी सबको मना लेंगे। हेमा और राहुल अब दोनों ही अपने परिवार वालों को मनाते हैं और परिवार वालों की रजामंदी से शादी कर लेते हैं। सुलोचना की पांचवी बहू सिख आ जाती है और सुलोचना के अरमानों पर पानी भी फेर देती है।
सुलोचना अपनी बहू से खुश तो थी, लेकिन सुलोचना को कहीं ना कहीं बहुत सी बात
बहुत सी बातें खाई जा रही थी। कुछ दिनों बाद पड़ोसन उमा।
उमा सुलोचना के पास आती है और बोलती है, क्या बात है सुलोचना, आखिरकार आस पड़ोस वाले लोगों की बात सच ही निकल गई। तेरी पांचवी बहू भी अलग धर्म की ही आई। वैसे कुछ भी हो, तूने पता नहीं कितने सपने देखे होंगे अपने बेटों की शादी के लिए, लेकिन तेरे एक भी बेटे की शादी तेरे पसंद की लड़की से नहीं हुई और बहुएँ भी तो अलग अलग धर्म की आई हैं, तो खुश तो है ना अपनी बहुओं के साथ? तू यहाँ मेरी खुशी पूछने आई है या फिर अपनी पार्टी का बंदोबस्त करने के लिए आई है? मुझे अच्छे से पता है तू यहाँ क्यों आई है, इसलिए ज़्यादा घुमा फिरा कर बातें मत कर, जो भी बात है सीधा सीधा बोलना। मैं तो बस ये कहने आई हूँ कि अब तो तेरे पाँचों बेटों की शादी हो गई है, घर में कोई दावत का तो प्रोग्राम बना। आस पड़ोस के लोग तेरे घर की दावत का इंतज़ार कर रहे हैं। पाँच धर्म की बहू आई हैं, पाँचों धर्म की बहू अगर खाना बनाएँगी तो अलग अलग व्यंजन खाने को मिलेंगे। बता तो सही, दावत कब रख रही है? मुझे कुछ नहीं पता, मेरी मर्ज़ी से इस घर में कुछ नहीं हो रहा है, इसलिए मुझसे कुछ मत पूछ। अगर तुझे दावत का प्रोग्राम जानना है तो जाकर मेरी पाँचों बहुओं से पूछ ले। लेकिन मुझे अपनी बहुओं से कोई शिकायत नहीं है, लेकिन मैं खुश भी नहीं हूँ। मैं करूँ भी तो क्या करूँ? मेरे बेटों ने मेरी नहीं सुनी तो मैं बहू से कैसे शिकायत करूँ? और वैसे भी दावत का तो बिल्कुल भी मन नहीं है। चार लोग आएँगे, चार सवाल करेंगे, इससे अच्छा तो कोई दावत ही ना हो। सुलोचना काफ़ी उदास रहने लगी थी। ये सब उसकी पाँचों बहुएँ काफ़ी नोटिस कर रही थी। एक दिन सुलोचना जब अपने कमरे में अकेले बैठी होती है तो सुलोचना की पाँचों बहुएँ उसके पास जाती हैं और रुचि अपनी सास से कहती है, माँ जी, क्या बात है? हम कई दिनों से देख रहे हैं कि आप कुछ ज़्यादा ही उदास लगती हैं। माँ जी, कोई बात है तो हमें बताइए ना। हम आपकी बहुएँ हैं, भले ही आपके बेटों की पसंद से आई हैं, लेकिन है तो हम सब आपकी बहू ना। अम्मी जान, बोलिए ना कोई परेशानी है तो, कोई मसला है तो हमें बताइए। तुसी चिंता मत करो मम्मी जी, पाँच पाँच बहुएँ हैं आपकी, पाँचों बहुओं को अपनी शिकायतें बता दो, चुटकियों में आपकी परेशानियाँ हल हो जाएँगी। बताइए ना मम्मी जी, क्या दिक्कत है आपको? यस मॉम, हम आपके साथ हैं। अगर हमें आप बताएँगी कि आपको क्या प्रॉब्लम है तो देखना गॉड भी आपकी प्रॉब्लम को जल्दी से सॉल्व कर देंगे। बताइए ना मॉम, हम आपके साथ हैं, हम आपको कभी भी अपसेट नहीं देख सकते, पर कुछ दिनों से आप अपसेट दिख रही हैं, इसलिए हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। अरे तुम पाँचों मेरी परेशानियाँ हो, तुम पाँचों अलग अलग धर्म की बहुएँ हो और आस पड़ोस के लोग मुझसे दावत मांग रहे हैं, मैं कैसे दावत दे दूँ? तुम पाँचों अपने अपने धर्म का खाना बना दोगी और कोई कुछ बना दे जो लोगों को पसंद ना आए, पूरा बवाल खड़ा हो जाए, तब मैं क्या जवाब दूँगी? इसलिए मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। तुम पाँचों से मुझे शिकायत नहीं है, लेकिन मैं खुश नहीं हूँ। मैं साफ़ साफ़ बता रही हूँ, मैं कहीं भी मुँह नहीं दिखा सकती, क्योंकि मेरी पाँच अलग अलग धर्म की बहुएँ आई हैं। अपनी सास की बातें सुनकर पाँचों बहुएँ सुलोचना के कमरे से बाहर आती हैं और सबसे छोटी देवरानी हेमा बाकी चारों से बोलती है, माँ जी बहुत परेशान है, उन्हें यही बात खाए जा रही है कि उनके पाँचों बेटों की शादियाँ हो गई और उन्होंने कोई दावत नहीं दी। लोग उनसे दावत मांग रहे हैं, उनसे पार्टी मांग रहे होंगे, लेकिन वो खुश नहीं है तो कैसे दावत दे सकती हैं? लेकिन हम उनकी बहुएँ हैं और पाँचों बहुओं को अपनी सास को खुश करना पड़ेगा, इसलिए हम दावत करेंगे, ठीक है? पाँचों बहुएँ मिलकर आस पड़ोस के लोगों को, नाते रिश्तेदारों को दावत के लिए बुला लेती हैं।
और अगले दिन जब दावत होती है,
तो सारी तैयारियाँ वो खुद ही करती हैं। पाँचों धर्म की बहुएँ अपने अपने धर्म का बेस्ट खाना बनाती
खाना बनाती हैं ताकि लोगों को दिक्कत ना हो।
हैं और दावत शुरू हो जाती है। तभी सुलोचना भी बाहर आती है और लोगों को देखती है। वो अपनी बड़ी बहू से बोलती है, ये सब क्या हो रहा है? हमारे घर में दावत हो रही है और मुझे इस बारे में किसी ने कुछ बताया क्यों नहीं? और दावत में तुम लोगों ने क्या बनाया? कोई परेशानी तो नहीं होगी ना? मुझे तो डर लग रहा है। अरे सुलोचना, तेरी पाँचों बहुएँ अलग अलग धर्म की हैं और दावत बहुत अच्छी है। मैंने आज तक ऐसी दावत कभी नहीं खाई जैसी तेरे यहाँ खा रही हूँ। अलग अलग जगह का स्वाद अलग अलग धर्म का स्वाद है और वो भी इतना बढ़िया, सच में दिल खुश हो गया। तू तो बहुत किस्मत वाली है। हर कोई सुलोचना की पाँचों बहुओं की बहुत तारीफ़ करता है। ये देखकर सुलोचना को भी बहुत खुशी होती है।
और अंत में पाँचों धर्मों की बहू
पाँचों धर्मों की बहुओं की दावत सफल रहती है और सुलोचना भी खुश हो जाती है।
कंजूस बहू की दावत
रीना, हमेशा खुश रहना बेटी, और अपने घर परिवार को भी हमेशा खुश रखना। हाँ माँ, पर आप और पापा भी अपना ख्याल रखना। अब मैं नहीं रहूँगी यहाँ आप दोनों का ध्यान रखने के लिए। इतना कहकर रीना अपनी माँ के गले लगी और फिर अपने पति राजेश के साथ अपने ससुराल जाने के लिए मुड़ गई। वैसे तो रीना अपने माता पिता की इकलौती संतान थी, मगर परिवार की माली हालत कमज़ोर होने की वजह से रीना ने बड़ी मुश्किलें देखी थी।
की थी, पर ससुराल जाके अब सब ठीक होने वाला था।
अब माँ जी, इतनी सारी साड़ियाँ और ये सारा मेकअप का सामान, ये सब बहुत ज़्यादा नहीं है क्या? अरे, तुम हमारे परिवार की इकलौती बहू हो। तुम्हारे लिए नहीं करेंगे तो और किसके लिए करेंगे? सब तुम्हारे लिए ही है। जी भर के पहनो और खूब सच सवर कर रहो। बाकी कुछ और भी चाहिए हो तो बेझिझक मुझसे कहना, ठीक है? कमाल है, ये लोग कितना फिजूल खर्च करते हैं। मेरा काम तो इससे आधे सामान में भी चल जाता। चलो कोई बात नहीं, अब ले आए हैं तो रख लेती हूँ, लेकिन इस्तेमाल ज़रूरत के हिसाब से ही करूँगी। ऐसा सोचकर रीना ने सारा सामान उठाकर अलमारियों में संभाल दिया। दिन बीतते गए और रीना ने बहुत कम समय में ही सबके दिलों में अपने लिए जगह राजेश, ले बेटा, मैंने सारे सामान की लिस्ट बना दी है।
जगह बना ली और फिर एक दिन।
सारा सामान शाम से पहले ले आना। और हाँ छज्जू हलवाई को भी बोल देना कल समय से आने को।
ठीक है माँ, मैं सब संभाल लूँगा।
माँ जी, ये क्या इतनी लंबी लिस्ट? अब घर में कोई दावत होने वाली है क्या? हाँ बेटा, कुछ ऐसा ही समझ लो। वो क्या है ना कि हमारे घर का रिवाज है, हर शुभ काम के बाद गरीबों को खाना खिलाया जाता है। सोचा तो ये था कि तुम्हारी और राजेश की शादी के तुरंत बाद ये भोज रखेंगे, लेकिन उस वक्त फुर्सत ही नहीं हो पाई। लेकिन अब जब सारे काम निपट गए हैं तो सोचा कि ये काम भी निपटा ले। वो सब तो ठीक है माँ जी, पर इतना सब कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है। और ये पनीर और गुलाब जामुन मंगवाने की क्या ज़रूरत है? अब गरीबों को ही खिलाना है ना खाना, तो उन्हें तो कुछ सस्ता भी खिला देंगे तो भी चलेगा। नहीं बेटा, ये तो पुण्य का काम है, इसमें कंजूसी करना ठीक बात नहीं। और वैसे भी हमें किस बात की कमी है? कमी अभी नहीं है, पर अगर सब कुछ ऐसे ही चलता रहा तो एक दिन ज़रूर हो जाएगी। माँ जी माफ़ कीजिए, अब अगर आपको बुरा ना लगे तो क्या इस बार मैं सब कुछ संभाल लूँ? हाँ हाँ क्यों नहीं बेटा, वैसे भी आगे तो तुम्हें ही सब संभालना है, तो मुझे क्या दिक्कत हो सकती है। ठीक है, तुम और राजेश मिलकर सब संभाल लेना, बाकी मेरी कोई मदद चाहिए हो तो बताना। कांता को रीना की समझदारी पर कोई शक नहीं था। वो यही समझती थी कि रीना को सोच समझकर खर्च करने की आदत है, जो कि उसके हिसाब से भी एक अच्छी आदत ही थी। लेकिन फिर भोज वाले दिन, रीना ये क्या है, बस इतने से लोग बुलाए तुमने? चलो कोई बात नहीं, अब अनाथ आश्रम और वृद्धाश्रम के लिए कब चलना है? और वहाँ ले जाने के लिए खाना तो तैयार है ना? नहीं माँ जी, वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो होना था हो गया। पूरे ग्यारह गरीब बुलाए थे मैंने और सबको भरपेट खिचड़ी खिलाकर भेजा है। हैं? पर बेटा हमारे यहाँ तो माँ जी यहाँ जो होता आया है, ज़रूरी नहीं कि आगे भी होता रहे। मैंने सब देख और समझ लिया है। अपने, आपने पापा जी की सारी कमाई हमेशा ऐसे ही बर्बाद की है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगी। मेरे पति कितनी मेहनत से पैसा कमाते हैं, इसलिए नहीं कि ऐसे ही ढेर सारे भिकमंगों को मेवा मिष्ठान खिलाते रहे। ये पहली बार था तो आपका मन रखने के लिए मैंने ये सब कुछ कर भी दिया, पर आगे से फिर कभी ये ड्रामा नहीं होगा साफ़ साफ़ बता रही हूँ आपको। अरे, ये क्या बोल रही हो रीना? बहुत गलत सोच है तुम्हारी। मानती हूँ कि फिजूल खर्च ठीक बात नहीं है, लेकिन गरीबों को खाना खिलाना तो पुण्य का काम होता है बेटा। भूखे पेट से निकली दुआओं से घर में सुख समृद्धि आती है। आने वाली पीढ़ियों का भविष्य बनता है। आने वाली पीढ़ियों का भविष्य ना बिगड़े, इसीलिए तो मैं ये सब फालतू खर्च रोक रही हूँ माँ जी। आपको कोई अंदाज़ा नहीं है। जिस तरह चीज़ों के दाम बढ़ रहे हैं, कमाई नहीं बढ़ रही तो आगे सब अच्छे से चलता रहे, उसके लिए हमें अभी से सोच समझ कर चलना होगा। कांता को रीना का ये व्यवहार और उसकी सोच सही नहीं लगी, लेकिन फिर भी वो चुप ही रही। हालाँकि रीना के पति राजेश ने उसे एक दो बार समझाने की कोशिश की, लेकिन जब रीना नहीं मानी तो उसने भी हथियार डाल
हथियार डाल दिए। अब सब कुछ रीना के मुताबिक चलने लगा।
रीना, मैंने तुमसे कहा था ना आज कुछ अच्छा बनाने के लिए, और तुमने ये बनाया खाने में। मेरे दोस्त क्या सोच रहे होंगे? सब कितने मन से तुम्हारे हाथों का खाना खाने आए थे।
अरे वो आज मुझे बहुत सारे कपड़े धोने थे तो समय जरा कम था।
इसमें भी गलती तुम्हारी है। घर के बाकी कामों के लिए अच्छी भली नौकरानी लगी थी। क्या ज़रूरत थी उसे काम से हटाने की? मैं देख रहा हूँ, सारा दिन घर के कामों में लगी रहती हो। न अपने लिए समय है तुम्हारे पास और न मेरे लिए।
आप भी ना कमाल हो। एक तो नौकरानी को हटाकर मैंने आपके पैसे बचाए हैं। ऊपर से आप मुझ पर ही गुस्सा कर रहे हो। और खाने का क्या है? रोज ही तो खाना है। फिर क्या अच्छा और क्या बुरा? रीना की कंजूसी वक्त के साथ बढ़ती जा रही थी और उसे रोक पाना किसी के बस में नहीं दिख रहा था। इस तरह पैसे बचाकर रीना बहुत खुश
रीना बड़ी खुश थी, पर एक खुशी थी जो वो चाहकर भी हासिल नहीं कर पा रही थी।
पर मैम, ऐसा कैसे हो सकता है? आप बोल रही हैं कि हम दोनों में से किसी में प्रॉब्लम नहीं है तो फिर प्रॉब्लम है कहाँ? देखिए, मैं सारे ज़रूरी टेस्ट करवा चुकी हूँ। सब कुछ ठीक है तो मैं फ़िलहाल यही कह सकती हूँ कि आप भगवान की मर्ज़ी का इंतज़ार कीजिए। शादी को पाँच साल बीतने के बाद भी रीना की गोद नहीं भर पाई थी और
ये दिक्कत रीना को अंदर ही अंदर खाए जा रही थी।
इलाज काम आ रहा था और ना ही कोई ईश्वर से प्रार्थना का फल मिल रहा था। नतीजा ये कि अब रीना बहुत उदास रहने लगी थी और ये देखकर कांता को भी बहुत बुरा लग रहा था। रीना, तुम परेशान मत हो, भगवान चाहेंगे तो सब ठीक होगा। नहीं माँ जी, कुछ ठीक नहीं होगा। पता नहीं भगवान मुझे किस बात की सजा दे रहे हैं। शादी से इतनी मुसीबतें देखी वो कम थी क्या, जो अब शादी के बाद बेऔलाद होने का दुख लिख दिया भगवान ने मेरे नसीब में। नहीं रीना, ऐसे नहीं बोलते। देखो, मैं जानती हूँ कि वैसे तो तुम्हें इस सब में विश्वास नहीं है, लेकिन बेटा, बस एक बार मेरे कहने पर तुम मेरे साथ हमारे कुल गुरु जी के पास चलो। मुझे पूरा विश्वास है कि वो इस समस्या का हल ज़रूर बता सकेंगे। रीना के पास अपनी सास की बात मानने के सिवाय और कोई चारा नहीं था।
अब रीना हिम्मत हार चुकी थी।
वो कांता के साथ कुलगुरु जी के पास गई, जो कि रीना के बारे में सब कुछ पहले से जानते थे।
बेटी, ये सत्य है कि तुमने अपने जीवन में बहुत सी कठिनाइयों का सामना किया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उन मुश्किल वक्त की तकलीफों का दर्द तुम जीवन भर अपने साथ लेकर चलो। जी भर के खुशियाँ बांटो और फिर देखना ईश्वर तुम्हें तुम्हारी खुशी अवश्य देंगे।
जी, मैं मैं कुछ समझी नहीं, क्या करना होगा मुझे?
कुछ खास नहीं, बस अब से लेकर पूरे तीन महीनों तक हर रोज पाँच गरीबों को भोजन कराओ और ध्यान रहे, भोजन ऐसे करवाना जैसे साक्षात ईश्वर तुम्हारे घर पधारे हों और तुम उन्हें भोज करा रही हो।
क्या? पूरे तीन महीनों तक? लेकिन इससे इससे क्या होगा? ये तो बस रीना आगे कुछ कह पाती, उससे पहले ही कांता ने उसका हाथ पकड़कर उसे चुप रहने का इशारा किया। सच यही था कि रीना को ये सब फालतू खर्च लग रहा था, लेकिन फिर भी उसे कुलगुरु जी की बात माननी ही पड़ी। शुरू में रीना को ये गरीबों को खाना खिलाने में बड़ी तकलीफ़
बड़ी तकलीफ़ हुई, पर धीरे धीरे उसे ये सब अच्छा लगने लगा।
और वो बड़ी श्रद्धा और खुशी से अपने हाथों से गरीबों को खिलाने के लिए बढ़िया खाना बनाने लगी। और फिर एक दिन, मुबारक हो रीना जी, आप माँ बनने वाली हैं। डॉक्टर के ये शब्द मानो रीना के लिए किसी अमृत से कम नहीं थे। उसकी आँखों से फ़ौरन आँसू बहने लगे और रोते हुए उसने राजेश से कहा, सुनिए, मुझे जल्दी घर ले चलिए।
आराम से रीना, तुम परेशान मत हो। मैंने माँ को फ़ोन पर यह खुशखबरी पहले ही दे दी है।
जी अच्छा किया, पर मुझे घर जाने की जल्दी किसी और वजह से है। मुझे घर जाकर तैयारियाँ करनी है।
कैसी तैयारी?
दावत की इतनी बड़ी खुशखबरी मिली है तो दावत तो बनती है ना।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.